और वहीं आचारे धिरेंदे कृष्ण शास्त्री के भाई का एक वीडियो वाइरल हो रहा है इस वीडियो में शाली ग्राम पर धंकानी के आरोप लगे हैं अलाकि आपको बता दे कि टीमनान भारत वर्ष इस वाइरल वीडियो की पुष्टी नहीं करता है और पुलिस भी इस वाइरल वीडियो की तफ्टीश में जुटी हुई अगर ऐसा है तो आप अपने साबुनों को एक करोड़ फ्रीडम मैप के जो गराहक है उन्हें बिना किसी खर्चे के आप उसे बेच सकते हैं पंडित धिरिंद की शास्त्री ये कारिक्रम में शाली ग्राम गरग अक्षन नजर आते हैं चैतर पुलिस का कहना है कि सोस्यल मीडिया पर वाइरल हो रहा वीडियो संग्यान में आया है मामले की जाज के लिए पुलिस की टीम गठित कर दी गई है जाज के बाद पुलिस आगी की कानियोनी कारवाई करेगी बागेश वर धाम के तरफ से अभी कोई प्रतिक्रिया नहीं आई है और वहीं इस वाइरल वीडियो के लेकर क्या कहा जा रहा है ये वीडियो कप का है और इसकी सच्चाई क्या है ये जानने की अब कोशिश करते है चश्मदीतों का कहना है कि मामला 11 फरवरी का है जब गड़ा गाउं के कल्लू अहिरवार की बेटी शीता की शादी थी 11 फरवरी के राज जब अटकोहा गाउं से पाराद कल्लू के घर गड़ा गाउं पहुचे तो उसमें धिरेंद गिर्शास्त्री का छोटा भाई भी शामिल था पाराद में मौझूद एक चश्मदीद ने घटना को लेकर बताया कि कल्लू अहिरवार की बेटी के शादी समारों में शाली ग्रामगर्ग सरहाप की नशे में हत्यार लेकर आये थी चश्मदीदों के नुशार पूरा मामला गाना बजाने को लेकर शुरू हुआ वाइरल वीडियो में भी दिख रहा है कि शाली ग्रामगर्ग एक व्यक्ति को पकड़ कर मारपीत करते हुए कह रहा है कि राई नहीं बजे इस गड़ा गाव भजे गातों सिफ बागेश्वर धाम का गाना चश्मदीदों के इनुसा जब वहां मौझूद लोगों ने बागेश्वर धाम का गाना बजाने से मना किया तो शाली ग्रामगर्ग लोगों के साथ अभधरता करना शुरू कर दिया ये वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल है इस वीडियो की पुष्टी टीवी नाइन भायतवर्श नहीं करता पुलिस वीडियो की जाच कर रही है फ्रीडम एप से सीख कर क्या आप साबून मनाते हैं अगर ऐसा है तो आप अपने साबूनों को एक करोड फ्रीडम एप के जो गराहक हैं उन्हें बिना किसी खर्चे के आप उसे बेच सकते हैं झाल